आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने बहुत बड़ी गलती कर दी है, और मैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी कह रहा हूँ, आज नरेंदर मोधी जी वो कुछ समय के लिए अपनी बीजेपी की संसद्य दल की बैठक में गए, तो शायद ऐसा लगता है कि वो भूल गए मुझाहिद्दीन के साथ जोड दिया ये आने वाले समय में मोदी जी को बहुत भारी पढ़ने वाली है आज मैं आपके बड़ी तस्वीर दिखाऊंगा और जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे बीजेपी की जो रणनीती है राजनीती है आने वाले कुछ दिनों में जिसमें कल भी परसों भी और ऐसे धीर धीर आने वाले कुछ दिनों में बीजेपी की रणनीती राजनीती किस तरह की होने वाली है लेकिन उसके बावजूद उसके बावजूद बीजेपी अपनी इस गलती से उभर नहीं पाएगी, नरिंदर मोदी इस गलती से उभर नहीं पाएगी, और जिस किसी ने ये सला दी है, इंडिया को इंडियन मुझाहिदीन से जोडने की, इसका खाम्याजा भुगतना पड़ेगा, और इक बड़ी तस्वीर में आपको दिखाने वाला हूँ, समझ ये, आज नर करने काम करना सुरू किया है, कि मोदी ने जो कहा है, वो बिल्कुल सही कहा है, तो कुछ एक नाम इस तरफ है, क्या करेंगे नरिंदर मोदी, देशी नहीं, इंटरनेशनल लेवल पर भी जवाब देना पड़ जाएगा, अब पहले तो ये क्या कर रहे हैं, वह दिखाता हू को, ये जो है, वो योग्य दितिनात का हैंडल है, और ये दो नाम मैंने या रखें, इसी तरह से भाजपा के तमाम नितावनिक परचार सुरू कर दिया है, क्या लिखा इनोंने, कोवा अपना नाम हंस रख ले तो भी मोती नहीं चुनेगा, अमावश्या की काली रात को अंसकार में रची बसी, विभाजन कारी सोच और भारत, विरोधी दरश्टी समाप्त नहीं हो जाएगा, ये योग्य दितनात का ट्वीट है, और ये शाम को ट्वीट आया है, शाम को आज शाम को अभी साड़े आठ बज़े, सिवराज सिंग चोहान का ट्वीट है, शाम को साड़े छे वज़े, ये जो है, आपको समझ सकते हैं कि कहां से दिसा निर्देश गए होंगे, बबूल ने अपना नाम गुलाब रखा, इंडिया वाले भाबा से यही पूछना था कि अब गुलाब से खुस्वू आएगी क्या, देखिए, अब कोई इन नामों के अंदर जो है ये जो बीजेपी की तरफ से जो बीजेपी के मुख्यमंत्री जिसमें युगय जितिनाथ सबसे बड़े मुख्यमंत्री उनके और experience के साब से देखे तो सिवराज Sिंग चोहान और बड़े मुख्यमंत्री, ये दो मुख्यमंत्रियों के मैंने आपको tweet द्खाए है, और इन ट्वीट के अंदर आप देखिए कि इंडियन मुजाहिद्दीन शब्द लिखा है, जो मोदी ने कहा, इंडियन मुजाहिद्दीन, जिसके साथ में जोड़ा, एक आतंकी संगठन के साथ में इंडिया और इंडियन नाम को आप कंपरिजन कर रहे हैं। इसी तरह से आज इर्फान ने लिखा, और उन्होंने कहा कि मोदी जिस तरह से कंपरिजन करके दिखा रहे हैं, इसका मतलब तो यह हुआ, कि चार पैर भैस के भी होते हैं, और चार पैर कुत्ते के भी होते हैं। ने जोड़ने की जो गलती की है, इस गलती के उपर वो क्या कहेंगे और कहा कहा पर जवाब देंगे, सुनिए ज़रा कुछ जवाब जो है, वो पूछे जाने चाहिए, यह मैं कुछ एक जो है आपको, बीजेपी की तरफ से, जो आज सरकार कहने की कोशिस कर रही है, अब मो सरकार होती है, वो गौवर्मेंट ओफ इंडिया होती है, क्या करेंगे, इंडिया हटा देंगे, नहीं मानेंगे, विदेशी केवल जो है वो ऐसा नहीं कि यह बीजेपी का हैंडल है, उसको आप बदल करके बीजेपी भारत कर देंगे, बीजेपी फोर भारत कर देंगे, ग कहां कहां पर UNO तक जाकर के बदलवाना पड़ेगा कि government of भारत करो इसको कहां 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 पर करेंगे आप government of India, president of India, prime minister of India, home minister of India, PMO India, HMO India कहां कहां पर बदलवाएंगे कहां कहां पर जो है वो दस्तावेजों के अंदर बदलवाएंगे और दूसरी बात आपने जो इंडियन आप नाम जोडने की जो अज जो कलाकारी दिखाई है, वो कलाकारी आज सोचिए कितने देस बगतों को आज रुला रही होगी, कितने देस बगतों को, देखिए, Indian army, Indian army, क्या करेंगे आप, Indian, मैं बोल भी नहीं सकता हूँ, हम मुजाइद्दीन के साथ में अपनी आर्मी को कमाल की बात है इंडियन एर फोर्स इंडियन एर फोर्स इंडियन नेवी ये हमारी वो फोर्स है जो हमारी दिनों रातरक्षा करते हैं जिसके वज़े से नरिंदर मोदी जी देश के प्रधान मंतरी बने वे एंगा हूँ आप घर पर बैठ करके कहीं पर बैठ करके इस वीडियो को देख रहे तुम्हें इन्डियन कोश्टगाड इन्डियन रेलवे और आख़री में तो है ही हम We are Indian We are Indian हम कहीं पर भी जाएंगे तो हम यही कहेंगे कि We are Indian और हम We are Indian के नाम से हमारा नाम है अब देखे यही जो है वो BJP को गलती चंद घंटों के अंदर पता चल गई और BJP ने चंद घंटों के अंदर जो है अब इसमें कहीं पर भी आपको इंडियन मुजाहिदीन दिखा, इंडियन P.F.I. दिखा, जिसका जिकर कर रहे हैं न नरेंदर मोधी, नरेंदर मोधी क्या कह रहे हैं, नरेंदर मोधी कह रहे हैं कि ये इस्ट इंडिया कमपनी है, तो ये जो इंडियन आर्मी है वो इस्ट इंडिया की वज़े से बन Government of India फिर वो तो सरकार हमेशा ही Congress कि रही अगर वहाँ पर भी इंडिया है तो तो आप बड़ी चोड़ी च्छाती करने के चकर में जो देखने के चकर में आप बहुत नीचे देख गए ऐसा काम कर दिया कि नीचा देखने का काम कर दिया और इसलिए बीजे पी जो है यह दो ट चार घंटे के लिए डिफेंड नी कर पाई और इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि जिस किसी ने सला दिया यह इंडियन मुझाहिद्दीन के साथ जोड़ के दिखाने की पुपलर फ्रंट ओफ इंडिया के साथ में दिखाने की इस इंडिया के साथ में दिखाने की वो वो वाटस संत्री अमिच्छा की तरफ से जारी हुई है एक चिठी कई है अधीर रंजन को एक चिठी कई है मलिकरजुन खडगे को और यहां पर जो है वो यह अमिच्छा साप जो है वो वाश्च के संस्द में बोल रहे थे सरकार अपना काम कर रही है अंगामा और ने कर रहे हैं वो काम हो रहा है उनका वो जो चीज रखना चाहरे है रख रहे है जिस पर बैस करना वो अपना बोल रहे है बस दूसरी तरफ से कोई नहीं बोलेगा बात ही तो आज जो संसद के अंदर अमिच्छा जी ने का कि मैंने विपक्स के दोनों नेताओं से चिठ्थी लिखी है और पाग्रे किया कि संसद को चलने दिया जाए यहां पर जो अदीर रंजन को चिठ्थी लिखी और मलिकार जुन खड़गे को चिठ्थी लिखी और दोनों चिठ्थी लिख करके बताया कि साहब हम चर्चा के लिए बिल्कुल तयार है लेकिन ये चर्चा के लिए तयार है चर विपक्ष जो है वो क्या चाह रहा है विपक्ष चाह रहा है कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी पहले सदन के अंदर बयान देने के लिए आए फिर लोकसवा में नियम 184 तो रजसवा में 266 के तहट चर्चा हो इस बात पर विपक्ष जो है वो अड़ा हुआ है इन नियमों क के तहट क्या होता है 184 के तहट अगर लोकसवा में चर्चा होती है 266 के तहट अगर रजसवा में चर्चा होती है तो चर्चा जो है वो होती है लंबी चर्चा होती है और चर्चा के बाद में वोटिंग का प्रावधान है वोटिंग होती है चर्चा के बाद में कि कितने ल में के तेयर है और राज सभा के अंदर 176 के तेयर है और इसके तेयर क्या होता चर्चा जो है वह अल्पकालिक होती है छोटी चर्चा होती है 266 के तेयर चर्चा होती है जब सारे जितने भी लिस्टिंग जो प्रोग्राम होते हैं एक दिन के, कि आज ये बिला आएगा, आज इस पर बहस होगा, आज ये होगा, आज वो होगा, सब खतम करके एक ही टोपिक पर चर्चा होती है, लेकिन 116 और 193 के तैट ये, लोकसवा में 113 में, रजसवा में 116 के तैट चर्चा चाहते हैं, और इसमें जो है, मतदान नहीं होता है साब, वोटिंग नहीं होती है, सरकार चर्चा से भाग रही है, सरकार वोटिंग से भाग रही है, ये जो यहाँ पर दो चिठ्थें आपको दिख रही हैं न, ये सच्चाई नहीं है, सच्चाई ये है कि विपक्षाराय की लंबी चर्चा हो, उ आप देख लीजिए दूसरा और रूल दिखाता हूँ मैं आपको ये जो रजसभा का जो रूल है उसको आप देख लीजिए रूल 67 ये मैंने कल भी आपको जिकर किया था कि विपक्स जो है वो 267 के तहट चर्चा आ रहा है और 276 267 में वही है कि छोटी चर्चा होती है इसके अब बता दीजिए आप किसके तहचर्चा होनी चाहिए ज्यादा लोग किसके पक्स में है और यही वोटिंग में बीजेपी फश जाईगी अगर बीजेपी वोटिंग में अभी कोई कहेगा कि नहीं सांसत तो उनके है ये है वो है देखिए अंतरात्मा की भी कोई आवाज होती है अब तो विपक्स फसाने के लिए बहुत कुछ ले करके आएगा मनिपुर के उपर जो है वो बहुत कुछ हो सकता है और इसलिए बीजेपी इसको जो है वो घोल मेल करने में लगी हुई है और यही है कि 276 के तैद जो है समय बद नहीं होता है विस्तार में चर्चा ह रही हैं अटल व्यारी वासपई की भी मनमोन सिंग की भी और अमोधी साब दस साल मनमोन सिंग की सरकार दस साल इनकी सरकार और इससे पहले पांस साल की जो है वो अटल व्यारी वासपई की सरकार अटल व्यारी वासपई मनमोन सिंग और मोधी कुल मिलाकर के 26 साल में 11 बार ग्यारा बार चर्चा हुई और ग्यारा बार की चर्चा में 1990 के बाद में 267 के तैज जो है ग्यारा बार चर्चा हुई इसमें नोटबंदी है कोईला घोटाला कॉंग्रेस के समय पर चर्चा हुई और धर्म निर्पेस्ता के समय पर जो है वो मुद्दे पर और कई मुद्दो है वो मैं आपको दिखाता हूँ देखिए अधीर रंजन चोधरी को यहां पर जो है वो मलकर जुन खड़गे को दोनों को चिठी बेजी है लेकिन यहां पर कॉंग्रेस की प्रवक्ता ने जानकारी दिये ओंग्रेस की नेता सुप्रियस नेत ने जानकारी दियों कह ली कि राजनात सिंग का फोन आया था कल उन्होंने फोन किया खड़गे साब को और खड़गे साब को फोन करके कहा कि यह जो बना हुआ गति रोध इसको खतम करवाई है बातचीत सुरू करते हैं कुछ तो खड़गे जी ने कहा कि हम इस बारे में जो है वो रोजाना 266 के तेट नोटिस दे रहे हैं आप जो है वो 266 के जो नोटिस है उसको स्विकार करवाई है उस पर चर्चा करवाई है क्योंकि मनिपूर के इंसा को बरदास्त नहीं किया जा सकता प्रधान मंत्री को आकर के सदन में बयान देना चाहिए अब जब विपक्स ने अपना मुद्दा किलियर कर दिया है और इसमें एक पार्टी की बात नहीं सारा विपक्स किलियर कर रहा है कि प्रधान मंत्री आकर के जवाब दे और प्रधान मंत्री जाकर के इंडियन मुजाइदीन का बता रहे है प्रदान मंत्री जाकर के इस्ट इंडिया कमपनी का बता रहे है विपक्स को जो विपक्स मांग कर रहा है कि प्रदान मंत्री आए वो प्रदान मंत्री खड़े हो करके कि वहाँ पर संसदी दिल की बैटक में जाने का उनको पास समय है, वहाँ पर बोलने का समय है, और वहाँ पर जो है वो इस्ट इंडिया कंपनी और इंडियन मुजाइदीन और फ़ला फ़ला बता रहे हैं। अब अगर ये बीजेपी की रन्यीती यहां पर काम्याब होगी नहीं होगी एक दो दिन में साफ हो जाएगा लेकिन विपक्स इन सारी चीजों को फिर ले करके जरूर जाएगा यहां नहीं तो रामिला मैदान साही रामिला मैदान में पड़ी रहली होगी ग्यारा तरीक के बार, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर चर्चा नहीं हुई, पूरी तरह से ऐसी ठपकठप प्रोग्राम चला गया, तो मनिपुर को ले करके विपक्स की, मैं आपको बता रहा हूँ, ग्यारा तरीक, जब जिसकी संसत जो है, उसका कारिका, ये जो म विपक्स की बैठक होगी, अधिकारी डेट किसी की नीया, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, और विपक्स की बैठक के पहले या विपक्स की बैठक के बाद, इक बड़ी बैठक, एक बड़ी रेलि फिर आपको तो हम लब में दिखेगी, ये मैं आपको बता रहा हूँ आज, और आज की जो ये खबर है, और आज की तारीक है, आज की तारीक ये देख लिए आप क्या आज, जो है पच्चिस तारीक है, पच्चिस साथ को जो है, मैं इस बात को बता रहा हूँ आपको, आगे मैं आपको द रहना है, तो दो वज़े मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत छोटी वज़े हैं ये तो, और इसे बड़ी-बड़ी वज़े हैं, दो वज़े देखिए, पहली वज़े तो इतनी हिला देने वाली है, आदमी का सर जो चकरा जाए, इतनी भेंकर वज़े है, क्या वज़े है में पहला जो मरतक था, जो पहला सिकार था जिस हिंसा का, 21 साल का एक नोजवान चात्र, उसके परीजनों को अब तक सव मिलने का इंज़ार है, मनिपूर की सच्चाई देखिए साब आप, और मनिपूर के हालात को समझी आप, कि हो क्या रहा है, मनिपूर के अंदर जो हिंस हुई है, जिसमें करीब 160 तो 3-4 दिन पहले का आखड़ा आपको बता रहा हूँ मैं, जो सरकार ही आखड़ा है, बाकी तो अनोफिशल तो वहाँ पर पता नहीं, 200 लोग है, 300 लोग है, 500 लोग है, 1000 लोग है, कोई कुछ नहीं कह सकता है, लेकिन 40 सरकार का आखड़ा मैं बता इतनी हिला देने वाली बात है, और प्रदान मंतरी इंडियन मुझाइद्दीन का जिकर कर रहे हैं, प्रदान मंतरी इस्ट इंडिया का जिकर कर रहे हैं, 21 साल का नोजवान, तीन महीने से उसकी डेड़ वोडी तक नहीं मिलती है, साब, अब कहां इंडियन मुझाइद्द उनको मिल जाते इस लड़के की चेहरा देखी आप इसके माबाप इसका फोटो ले करके कहा कहा घूम रहोंगे और माबाप भी पता नहीं है कि नहीं जानकरी तो आई नहीं रही है वहाँसे साब दूसरी एक चीज़ देकिए आप जो कह रहें कि हम चर्चा के लिए तयार है चर्चा के लिए तयार है ये फोटो बहुत इंपोर्टेंट है और ये बताई भी थी मैंने आपको क्या हो रहा है संसद के अंदर मालूम है आपको और ये अब से नहीं है पिछले एक ट्रेंड बन गया है विपक्स की तरफ कैमरा ही नहीं जाता है संसद जो है वो इस तरह से बनी हुई है और इधर सत्तापक्स के लोग उधर विपक्स के लोग बैठते है कैमरा जो है या तो स्पीकर के मुँपर जो कुर्सी पर स्पीकर बैठता है स्पीकर के मुँपर कैमरा या फिर इधर सत्तापक्स की तरफ कोई बोल रहा है मोधि सरकार का सांसद तो उसके उपर कैमरा उधर कैमरा इधर कैमरा उधर कैमरा इधर कैमरा इधर कैमरा विपक्स तो अंगामा कर रहा है प्लेकार दिखा रहा है जो मर्जी कर रहा है विपक्स अपने जो नोटिस दिये उन नोटिस को दिखा रहा है कि हम दोसो सर्चेट के तर्चा के लिए नोटिस दिया है मैं सांसद हूं और नोटिस पर जो है मेरे पर जो है वो चर्चा होनी चाहिए लेकिन नहीं हुआ फिर उसके बाद में कुरसी के पास पहुंच गए और कुरसी के पास जाकर के बोलने लगी 15 मिनिट तक तो वो कैमरा दिखाई नहीं न जग इधर रहता है उसके बाद संजे सिस्पेंड अब विपक्स के सांसद पता क्या कर रहे हैं कि कैमरा या तो उधर रहता है विपक्स के सांसद अपनी कुर्शियों से खड़े हो करके वो इधर आ रहे हैं जहां पर बीजेपी के सांसद बैठे वे हैं जहां पर बीजेपी के मंत्री बैठे वे हैं वहां आते हैं वहां करके कैमरे के सामने पोस्टर दिखा रहे हैं यह हालत है विपक्स के आज और यह देखिए यहां पर अरजुन मेगवाल जो ह तो वैठे वे हैं यह परलाद है यह बीजेपी के सामने आखर करने विपक्स के बिल्कुल है, क्या ही भी करके दिखा दो जैसे कि क्या ही कहूं मैं अब विपक्स के सांसत भी मानने नहीं है तो हैं कम से कम लेकिन अब तो यह हालत है और यह जो हालत है यह अपने आप में यह बताने के लिए काफी है कि मोदी सरकार का जो रवया है मोदी सरकार का जो तरीका है वो कितना सही है और यह चीज जो है वो अभी यह मान करके चलिया यह यहाँ पर चीजें निकलने वाली नहीं है मनИपूर जो है ना वहांपर सुलज़ेगा ना शानत होगा मेने आपको कुछ रिपोर्ट भी दिखाइए और सुलज़ेगा सुलज़ेगा शानत हो तब होगा जब आप उस पर सर्चा करेंगे बात करेंगे वहापर कुछ जो है वो चीजों का जो है वो कल मैंने आपको एक interview दिखाया है कल interview आपने देखा है मुक्च्यमंत्री का interview देखा है उसमें तेज़ शिरी एक बादुर रिपोरटर वो 18 सवाल पूठी रही मुक्च्यमंत्री से और मुक्ह मंतरी चू तक नहीं बोल पाई चू तक नहीं बोल पाई देखिए हलात कैसे सुद्रेंगे हलात तो तभी सुद्रेंगे जब यहाँ पर सेंटर से वहाँ पर स्टेट से दोनों तरीकेसे बात्चीत करके और अब क्या बोलूं? मुझे बोलने में बड़ा आजीब हाई वहाँ के मुख्य मंत्री का statement आजाता है बूसरे समूदाई के लिए कि वो समूदाई के लोग जो है उनको जिम्मदार ठहरा देते हैं और उनको ढतंकवादी तक कहरार देते हैं जब एक मुख्य मंत्री वो दूसरे समुदाई के साथ में और खुद एक समुदाई से आता है वो मैं नाम नहीं लेना चाह रहा है आपर जब वो खुद एक समुदाई से आता है और उस समुदाई के और दूसरे समुदाई के बीच में जड़ब चल रही है हिंसा हो रही है भिडंत हो रही है लड़ाई हो रही है और वो दूसरे समुधाई को जो है मुख्या मंतरी कह देता है कि वो फलाएं जो समुधाई है वो जिम्मेदार है और उसको आतंकी तक बता देता है यह टाइमस ओफ इंडिया की ख़़र में आपको दिखा तो ऐसी हाला आप में कैसे चीजे स्चान्त होंगी कैसे चीजे सुद्रेंगी यह सब आपके सामने हैं लेकिन मोदी जीन आज बड़ी गल्पी करें इंडियन मुजाहिद्दीन के साथ जोड़ करके अभी तक देश में ऐसी राजनिती नहीं हुई थी कि हम अपने विरोधियों को जो है वो अब भाजपा के मुख्यमंत्री क्या कर रहे हैं भाजपा के मुख्यमंत्री गुलाब का कोईल का कमल का पता नहीं किस किस चीज़ का उधान दे रहे हैं प्रदान मंत्री भी इस चीज़ का उधान दे सकते थे अब क्यो नहीं उधान दिया जा रहा है इंडियन मुजाहिद आपको पता है और इसलिए इसलिए फोटो जो है मैंने यहां रखी है कि वो ऐसे देखने के चक्कर में आँख दिखाने के चक्कर में आज आंखेन झीची हो रही है और इसलिए कोई बोल नहीं पा रहा है गलती तो हो गई है अब इस गलती को कैसे सुधारा जाएगा यह तो वक्त बताएगा लेकिन बीजेपी चार घंटे में ही अपनी जो रननीती थी मोदी जी का बयान था उससे बैक फूट पर आती वे साफ तोर पर दीख रही है तो बैराल शेर कीजे इस ख़बर को बड़ी तस्वीर जो है जो पूरे गहमा गहमी का पूरा एक जो मनिपूर को ल जरूर कीजिए और आप क्या सुंसते हैं नीचे कमेंट बुक्स में लिख करके बताएए ताकि और लोग भी पढ़ें और लोग भी जागरुक हों उनकी दिमाग की खिड़किया खुले और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए ओनलाइन न्यूजिए इंडिया को सब्सक्रा ज्छल मेंप देखखए बनलाइन न्यूजिए और सक्समार यूरु यहाएए़ग यॉजिए और लोग धुले और टूर्जरों उमानश जागरों के लिूजिए